विजया दश्मी दशेरा या विजय दश्मी का त्योहार भारत वर्ष में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। असत्य पर सत्य की विजय भगवान राम ने इसी दिन रावन का वद किया था इसे असत्य पर सत्य की विजय की रूप में मनाया जाता है। दशराव वर्ष की तीन अत्यंत्र सुप्तितियों में से एक है, अन्य दो हैं चैत्र शुकल एवं कार्तिक शुकल की प्रतिपदा, इसी दिन लोग नया कार्य प्रारम करते हैं, इस दिन शस्त्र पूजा, वाहन पूजा भी किये जाती है, प्राचिन काल में राजा लोग इस दिन विजय की प्रात्ना कर रण यात्रा के लिए प्रस्थान करते थे, दशरे का पर्व दस प्रकार के पापों, काम, क्रोध, लोब, मोह, मद, मत्सर, एंकार, आलस्य, हिंसा और चोरी जैसे अवगुनों को छोड़ने की प्रेना हमें दे दशरा सब्ड की उत्पत्ती दशरा या दशरा शब्द दस एवं एहन से बना है, दशरा उत्सव की उत्पत्ति के विशे में कई कलपनाएं की गई हैं कुछ लोगों का मत है कि ये क्रशी का उत्सव है, दशरे का सांस्कृतिक पहलू भी है भारत क्रशी प्रधान देश है जब किसान अपने खेत में सुनहरी फसल उगा कर अनाज रूपी संपत्ती घर लाता है तो उसके उल्लास और उमंग का ठिकाना नहीं रहता इस प्रसंता के अफसर पर वह भगवान की क्रपा को मानता है और उसे प्रकट करने के लिए वह उसका पूजन भी करता है वहीं इस उत्सव का संबंध नवरात्री से भी है क्योंकि नवरात्र के उपरांत ही ये उत्सव होता है इसमें माईशाशुर के विरोध में देवी के साहस्पून कार्यों का भी उल्लेक मिलता है राम और रावन का युद्ध रावन भगवान राम की पतनी देवी सीता का अपरहन कर लंका ले गया था बगवान राम युद्ध की देवी मादुर्गा के भक्त थे। उन्होंने युद्ध के दोरान पहले नौ दिनों तक मादुर्गा की पूजा की और दस्वे दिन दुष्ट रावन का वद किया। इसलिए विजय हष्मी एक बहुत वी महत पूर्ग दिन है। राम की विजय के प्रती सुरूप इस परव को विजय हष्मी कहा जाता है। यहां लोक अपने परिवार दोस्तों के साथ आते हैं और खुले आसमान के नीचे मेले का भरव्पूर आनंद लेते हैं। मेले में तरह तरह की वस्तुएं चूडियों से लेकर खिलोने और कपड़े बेचे जाते हैं इसके साथ ही मेले में व्यंजनों की भी भर्मार रहती है बारत में हिमाचल प्रदेश में कुल्लू घाटी का दशेरा बहुत ही प्रसिद्ध है यहां का दशेरा देखने देश विदेश की लोग आते हैं यहां श्रद्धा भक्ति और उल्लास की त्रिवेडी देखने को मिलती है लेकिन इस बार एतियासिक दशेरा मेले में वैश्विक महामारी कोरोना के चलते भीड नहीं होने के कारण पहले जैसी रोनक नजर नहीं आएगी मेले के आयोजन के लिए उपचारिक तोर पर परंप्राओं का निर्वेन शुरू किया जाएगा और कोरोना नियमों के चलते 25 अक्टूबर को विजया दश्मी पर रावण देहन तो होगा लेकिन उसमें पहले की तरह लोगों की भीड जमान ना हो सकेगी जिसके कारण इस बार विजया दश्मी का पर्व फी का नजर आएगा दशेरे के त्योहार पर राम लीला का भी आयोजन होता है रावण का विशाल पुतला बना कर उसे जलाय जाता है दशेरा अत्वा विजया दश्मी भगवान राम की विजय की रूप में मनाय जाए अत्वा दुर्गा पूजा की रूप में दोनों ही रूपों में यह शक्ति पूजा, शस्त्र पूजन, हर्ष उल्लास तता विजय का पर्व है राम लीला में जगे जगे रामण वद का प्रदर्शन होता है शक्ति के प्रतीक का उत्सव शक्ति की उपासना का पर्व शारदे नवरात्ती प्रती पदा से नम्मी तक निश्चित नो तिथी नो नक्षत्र नो शक्तियों की नवदा भक्ती के साथ सनातन काल से मनाया जा रहा है दशेरे का उत्सव भी शक्ती के प्रतीक की रूप में मनाये जाने वाला उत्सव है विज्या दश्मी का महत्व दशेरे का दिन अत्यंत शुब माना जाता है इस दिन मजदूर श्रमिक लोग अपने काम के यंत्रों की पूजा करते हैं और लड़ू बाट कर खुशी जाहिर करते हैं दशेरे का पर्व असत्त पर सत्त एवं बुराई पर अच्छाई की विजय का प्रतीक माना जाता है इस दिन श्री राम ने बुराई के प्रतीक रावन का वद किया था अते हमें भी अपनी बुराईयों को त्याग कर अच्छाईयों को ग्रेन करना चाहिए तभी यह दिन सार्थक से दोगा अच्छाई